वाले हैं चुनाव से संबंधित प्रश्न। इस तरह के प्रश्न कई बार, जी हाँ, इस तरह के प्रश्न कई बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम में देखे गए हैं और आज हम इसका MAGIC TRICK के थ्रू सॉल्यूशन करने वाले हैं। जल्दी जल्दी से आप सभी लोग हमारे साथ लाइव रहेंगे, फटाफट लाइव आ जाइए, जल्दी जल्दी से आप सभी लोग लाइव आ जाइए फटाफट। वेरी गुड। चलिए चुनाव से संबंधित प्रश्न, देखिए चुनाव से संबंधित जब प्रश्नों की बात चलेगी तो कुछ वैध मत, कुछ अवैध मत भी होंगे, कुछ डाले गए मत और कुछ नहीं, ठीक है, नहीं डाले गए मत तथा डाले गए मत, इस तरह के सवाल आपको स्क्रीन पे कई बार देखने को मिलेगा। जैसे मानकर चलिए कि एक, एक चुनाव में देखिए कम से कम कितने प्रत्याशी होने चाहिए, कम से कम दो प्रत्याशी, क्योंकि जब दो प्रत्याशी मतलब दो उम्मीदवार, अगर दो उम्मीदवार ही नहीं रहेगा फिर चुनाव करना, कराने की कोई जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट आप जीत जाओगे। नहीं, जीत और हार, ठीक है, जो निर्वाचित होकर जीतता है मतलब एक जीतने वाला प्रत्याशी और एक हारने वाला प्रत्याशी। चलिए बेसिक से हम शुरुआत करते हैं। देखिए <clears throat> बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करते हैं। मान लीजिए कि एक चुनाव हुआ, ठीक है, एक चुनाव हुआ, मैं आपसे एक सवाल करूंगा, जितने भी स्टूडेंट्स लाइव है सब लोग बताइएगा। एक चुनाव हुआ, उस चुनाव में मान लीजिए हजार वोट पड़े, लाख वोट पड़े, करोड़ों वोट क्यों ना पड़े, लेकिन एक चीज याद रखिएगा कि चुनाव में डाले गए कुल मत, मत का मतलब वोट होता है, आप इसको हमेशा कितना मानिएगा, सौ प्रतिशत। चाहे वो दो उम्मीदवार का चुनाव हो, तीन उम्मीदवार का चुनाव हो, चाहे इस, इस चुनाव में दस उम्मीदवार ही क्यों ना चुनाव में भाग ले ले। मानकर चलिए कि तीन उम्मीदवार है, ए, बी और सी। पहला उम्मीदवार मान लीजिए कि पैंतालीस प्रतिशत मत प्राप्त करता है, मतलब इसको पैंतालीस प्रतिशत वोट मिलता है। दूसरा उम्मीदवार मान लीजिए कि पच्चीस प्रतिशत वोट दूसरे वाले उम्मीदवार को मिला, और तीसरा उम्मीदवार इसको मिला कितना वोट, तीस प्रतिशत। अब आप हमें बताइए, एक बहुत ही सिंपल सा सवाल हमने आपसे पूछा है, आप हमें बताइए कि इन तीनों में से जीता कौन और आंसर हारा कौन। जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि जो तीन उम्मीदवार है जिसमें ए ने पैंतालीस प्रतिशत मत प्राप्त किया, बी ने पच्चीस प्रतिशत और सी ने तीस प्रतिशत, जोड़कर टोटल मत कितना हो गया जी, टोटल मत हो गया सौ प्रतिशत। बस आप हमें कमेंट बॉक्स में जल्दी कमेंट करके बता दीजिए कि जीतने वाला उम्मीदवार कौन है और हारने वाला उम्मीदवार कौन है, जल्दी से बताइएगा। यहां पर एक चीज क्लियर होना चाहिए कि जीतने वाला उम्मीदवार, सभी स्टूडेंट्स लाइव है मैं देख पा रहा हूं, पर आज मुझे बहुत स्पेशल टॉपिक पढ़ाना है इसलिए काम अधिक बातें कम, ठीक है। जल्दी से बताइए कि जीतने वाला उम्मीदवार कौन है और हारने वाला कौन है। देखिए कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं, लेकिन हाँ जीतने वाला तो ये बिल्कुल आसान लग रहा है कि ये जीत गया होगा, ये जो है ये जीत गया, लेकिन क्या आप हमें ये बता सकते हैं कि हारा कौन है, बी या सी? हारा कौन है जल्दी बताइए, बी या सी? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल जो आपके माइंड को खोल के रख देगा। जीतने वाला उम्मीदवार ए है, बिल्कुल कोई डाउट नहीं, लेकिन हारा कौन, बी हारा या सी हारा? ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। देखिए अब बी कितना लाया, 25%, सी 30%। जीतने वाले उम्मीदवार को कहा जाता है विनर। और याद रखिएगा कि भले ही 30-40 लोग ही क्यों ना मतदाता सूची में भाग ले लें, हारता वही है जो दो नंबर पे रहता है। बाकी सब लोग जो है कोई काम के नहीं, वो तो वो तो लिस्ट में भी नहीं है, वो तो लिस्ट से बाहर है। ठीक है, तो याद रखिएगा कुछ बच्चे बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, नहीं कुछ बच्चे बी को टिक लगा रहे, बिल्कुल गलत बात है। ये तो थर्ड नंबर पर चल गया, ये हारा नहीं, ये तो उस काबिल ही नहीं है कि हार सके। भाई हारा ये, ये कौन हार गया, ये हार गया, यानी विनर इसको कहेंगे, रनर इसको कहेंगे। यानी जो दो नंबर पर व्यक्ति आता है वो रनर कहलाता है, जो एक नंबर पर आता है वो विनर। ये भले ही 25% लाया सबसे कम, लेकिन ना तो ये विनर बन पाया ना तो रनर बन पाया। रनर उसी को बोलते हैं जो दो नंबर पे रहता है। क्या मैं सही कह रहा हूं? बस क्लियर करिए हाँ या ना, क्या मैं सही कह रहा हूं? से यस या नो? हाँ जी बिल्कुल मैं सही कह रहा हूं। जीतता वही है जो फर्स्ट आता है और हारता वही है जो सेकंड आता है। थर्ड वाला तो वैसे ही हार चुका है, उसको क्या हराने की जरूरत है। तो अब इस तरह से याद रखिएगा कि जब इस तरह के प्रश्न मैं स्क्रीन पे रखूं तो याद रखिएगा कि जो सेकंड पोजीशन पर होता है व्यक्ति ना, वो रनर कहलाता है, वही हारता है। थर्ड वाला वो तो ऐसे ही हार चुका है पहले से, उसको हराने की क्या जरूरत है। कॉन्सेप्ट क्लियर है? सी आपका राइट आंसर है कि भाई बी नहीं हारा, बी तो सबसे लास्ट में चला गया। हारा कौन? जो मलाल किसको रहेगा हार का, हार का मलाल इसको रहेगा, क्योंकि ये तो ऑलरेडी दो से हार चुका है, तो इसको किस चीज का मलाल? हार का मलाल दूसरे व्यक्ति को रहता है जो रनर रहता है। अब देखिए, अब एक सवाल मैं आपके स्क्रीन के ऊपर रखता हूं कि एक चुनाव में, देखिए बहुत ही शॉर्ट तरीके से मैं लिखने की कोशिश करूंगा प्रश्न को, ठीक है, कि एक चुनाव में चुनाव में दो उम्मीदवार, ठीक है, मैं शॉर्ट में लिखूंगा, आपको परेशानी भी नहीं होगा। अभी मैंने पीडीएफ भी रख रखा है इस इस कोर्स में, आज के क्लास में पीडीएफ भी जल्द आने वाला है, फिलहाल बेसिक में पढ़ा दूं लिखवा कर। एक चुनाव में दो उम्मीदवार जिसमें दो, दो उम्मीदवार जिसमें पहला 60% मत प्राप्त करके, मत का मतलब होता है वोट, सात साठ प्रतिशत मत प्राप्त करके करके 300 मतों से, या आप कह सकते हैं 300 वोटों से चुनाव क्या करता है, चुनाव जीत जाता है। ठीक है, ये अभी मैं पीडीएफ भी रखने वाला हूं थोड़ी देर में, टेंशन की बात नहीं है। 300 मतों से चुनाव जीत जाता है तो डाले गए, तो ऐसे लिख सकते हैं, तो चुनाव में डाले गए कुल मत या कुल वोट कह सकते हैं आप, कुल वोटों की संख्या, कुल मत कितना होगा। मैंने शॉर्ट में लिखा है, ये बहुत ही बेहतरीन सवाल मैंने आपके स्क्रीन के ऊपर रखा है और बहुत ही मजा आने वाला है। मैंने आज बोला कि आज काम अधिक और बातें कम करेंगे आपसे, ठीक है, ताकि मैं आपके हर कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकूं, क्योंकि बहुत ही स्पेशल क्लास मैंने आज लगवाया है आपके लिए। और ये क्लास जब तक आप बेहतरीन ढंग से नहीं समझ पाओगे फिर मजा नहीं आएगा, मुझे भी नहीं आएगा और आपको भी मजा नहीं आएगा। देखिए सॉल्यूशन में मैं एक चीज क्लियर करना चाहता हूं कि चाहे कितना भी बड़ा चुनाव हो, चाहे वो एक जिले लेवल पर का हो या केंद्र लेवल पर का ही चुनाव क्यों ना हो, कुल डाले गए मत, इस बात को अपने कान के अंदर डा, डाल लीजिएगा, कुल डाले गए मत, मत का मतलब वोट होता है, कुल डाले गए मत कितना प्रतिशत, सौ प्रतिशत। चाहे दो आदमी चुनाव में भाग ले, चाहे चार आदमी क्यों ना भाग ले, किसी चुनाव में देखते होंगे कि दस दस प्रत्याशी रहता है लड़ने वाला, वही सौ प्रतिशत में ही बटेगा दसों में, ठीक है। तो कुल डाले गए मत सौ प्रतिशत। अब ए ने कितना वोट प्राप्त किया, ए कह रहा है कि भाई वो साठ प्रतिशत मत प्राप्त किया, ए ने साठ प्रतिशत। अब बताइए कि जब ए साठ किया होगा और चुनाव में दो ही उम्मीदवार है, तीसरा है ही नहीं, ए ने साठ किया तो सिंपल सी बात है कि कुल सौ प्रतिशत वोट पड़ता है, जिसमें ए ने साठ किया तो बी कितना हुआ होगा, चालीस, क्योंकि वैध और अवैध का कोई तो चर्चा है नहीं इस प्रश्न में। तो साठ प्रतिशत ए ने किया तो बी कितना, चालीस, साठ चालीस, टोटल सौ। अब ध्यान से देखिए, कह रहा है कि ए ने साठ प्रतिशत मत प्राप्त करके तीन सौ मतों से चुनाव जीत गया। अब आप बताइए ए जो है वो कितने प्रतिशत से जीतता है? कहिएगा सर ए तो साठ प्रतिशत लाया। अरे भैया उसने साठ प्रतिशत मत लाया है, जीता वो कितने से है, अंतर कितने में है, अंतर में जीत और हार में कितना का अंतर है? कहेंगे सर वोट में तो तीन सौ वोट का अंतर है या तीन सौ। भाई वोट की बात नहीं करे, प्रतिशत की बात बताओ कि जीत और हार में कितना का अंतर है। कहेंगे सर जी आ, हारने वाला चालीस ला दिया और जीतने वाला साठ ला दिया, तो अंतर तो हो गया प्रतिशत में बीस प्रतिशत, यानी सीधे सीधे कह सकते हैं कि ए ने बी को बीस प्रतिशत से, जी हाँ, ए ने बी को बीस प्रतिशत से हरा दिया। और आप बताइए कि ए जो है बी को कितने वोटों से हराता है? तीन सौ वोटों से। तो अंतर का तुलना, अंतर से हमने रेशियो में पढ़ा, परसेंटेज में पढ़ा, हर जगह पढ़ते हैं कि जो दिया रहे जो दिया रहे उसका तुलना उसी के साथ करेंगे। तो भाई ये जो 300 है वो अंतर है, 300 वोट में अंतर है, और ये 20% भी अंतर है, लेकिन ये प्रतिशत में अंतर है। ये प्रतिशत में वोटों का अंतर है, ये संख्या में वोटों का अंतर है। वोट अंतर का तुलना अंतर से कह रहा है कुल डाले गए मत। तो यहां पर देखिए चुनाव में कुल डाले गए मत कितने डाले गए थे, 100%। ठीक है, तो कुल मत की बात कर रहा है, कुल मत की बात कर रहा है, तो कुल मत कितना प्रतिशत, 100%। जो दिया था, point to be noted my dear students, जो दिया था उसका तुलना उसी के साथ जिसके बारे में पूछा उससे गुना। ये कॉन्सेप्ट मैं बहुत पहले से ही पढ़ा रहा हूं। कहिए हमारे साथ कि जो दिया रहे उसका तुलना उसी के साथ जिसके बारे में पूछे उससे गुना। ठीक है, चलिए 20 पच्चीस सौ प्रतिशत से प्रतिशत कैंसिल, तीन सौ गुने पांच पंद्रह सौ मत कहिए या पंद्रह सौ वोट कहिए, ठीक है, दोनों एक ही चीज है कहने का। ठीक है, ये था आज का ये पहला सवाल, बहुत ही शानदार, बहुत ही मजेदार प्रश्न। बताइए एक बार कमेंट बॉक्स में करके, सब लोग समझ चुके हैं? कुछ बच्चे आंसर भी दे रहे हैं कमेंट बॉक्स में, ये बहुत अच्छी आदत है आप लोगों की, बहुत बढ़िया कर रहे हो आप लोग। ठीक है, अच्छा ये देखिएगा, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी, जैसा कि आपको पता है कि टोटल छियालीस हजार वैकेंसी, अग्निपथ पूरे देश में भड़काऊ बयान जारी है, कभी इधर ट्रेन को लहराया लहराया जा रहा है, कभी उधर आ, इ, आ, कुछ कर रहा है, मतलब हर तरफ से भगदड़ भगदड़ सी मची हुई है पूरे देश में। और इसके साथ साथ इंटरनेट सेवाएं भी बंद कर दी गई थी कुछ समय के लिए। तो अब थोड़ा थोड़ा माहौल शांत है और मैंने एक बैच लॉन्च किया है आर्मी और एयरफोर्स और नेवी के लिए स्पेशल बैच। संपूर्ण तैयारी करवाई जाएगी, सिर्फ इंग्लिश को छोड़कर। इंग्लिश के लिए अलग से एक बैच बनवाएंगे, बाकी मैथ, रीजनिंग और जो भी उसके अंतर्गत जितने भी, मतलब इंग्लिश 25 नंबर का पूछेगा ना, पचहत्तर, पच्चीस हटा दीजिए, 75 नंबर। साथ ही साथ set practice, test series, mock test वगैरह लगवाया जाएगा। 25 जून से ये शुभारंभ है, सुबह 9:30 बजे से 11 बजे तक ये बैच आपका चलेगा। आ, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, वैसे तो आप लोग इंस्टॉल कर ही रखा है आप लोगों ने, आ, जो आपके साथ नए दोस्त भाई बहन जो जुड़ेंगे उनके लिए है कि ये वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल करवाइएगा, रजिस्टर करवाइएगा। रजिस्टर करने के बाद आपको पेड कोर्स में जाना है, आपको तो पता ही है ना, पेड कोर्स पे जाना है, कॉम्पिटेटिव में जाना है, आपको दिखेगा कौन सा बैच है जी, अग्निपथ बैच, क्योंकि ये भड़काऊ बयान अग्निपथ योजना के अंतर्गत लाया गया, इसलिए हमने इस बैच का भी नाम अग्निपथ बैच रख दिया। संपूर्ण तैयारी 25 जून से, रिजल्ट होना बिल्कुल तय है। फीस 1200 था, लेकिन 25 जून तक अगर कोई बच्चा लेता है तो अभी उसको सात सौ उनचास यानी लगभग में साढ़े चार सौ का बेनिफिट होने वाला है। फिर 25 जून के बाद 26 जून से 1200 फीस है। ये हेल्पलाइन नंबर एक बार कांटेक्ट जरूर करिएगा कि सर हमें बैच Join करना है अग्निपथ।
ठीक है। अगर इस इस बैच से भी कोई बच्चे हैं तो वो जुड़ सक जुड़ सकते हैं इस बैच में, ठीक है। 75 मार्क्स की तैयारी करवाई जाएगी, 75 नंबर, क्योंकि 25 नंबर इंग्लिश है। देखते हैं अगर कोई अच्छा टीचर इंग्लिश का मिल जाता है तो उनको भी ऐड कर लिया जाएगा, फीस भी आपकी बच जाएगी। अगर नहीं है तो फिर कोई अच्छा टीचर जैसे आ, कोई अदर साइड से वो हमारे एप्लीकेशन पर अगर पढ़ाएंगे तो फिर उनको हम लेके आएंगे, ठीक है। फिलहाल इतना है, क्लियर है आप लोगों का? आपके थ्रू जो भी भाई बहन जुड़ना चाहें इस बैच में, इस नंबर पे कॉल करिए, नहीं भी कॉल कर सकते डायरेक्टली बाय नाउ कर सकते हैं बैच में। एप्लीकेशन इंस्टॉल करिएगा, बाय नाउ कर लीजिएगा। अग्निपथ योजना के अंतर्गत 25 जून तक आ, सीधे सीधे ये इतना ही रुपया लगेगा आपको। और ये वैलिडिटी मैं इसका नहीं बता सकता हूँ, कम से कम सात आठ महीना तो पक्का पढ़ाएंगे। आ, अगर एग्जाम एक साल बाद हो तो मैं एक साल तक पढ़ाते रहूँगा, जब तक सिलेबस खत्म भी हो जाएगा फिर भी टेस्ट सीरीज चलते रहेगा इस बैच में, ये मेरा वादा है, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक वगैरह सब कुछ दिया है, एक बार जाकर क्लिक करिए, और नहीं तो फिर प्ले स्टोर में सर्च करिए DREAM CLASSES ऑफिशियल इंस्टॉल करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब एक प्रश्न मैं देता हूं कि अब देखिए, अब मैं शॉर्ट में करता हूं कि एक चुनाव में, एक चुनाव में तीन उम्मीदवार, अब दो दो उम्मीदवार था ना, अब तीन उम्मीदवार, उम्मीदवार जिसमें पहले ने पहले ने 40% मत प्राप्त किए, पहले पहले ने 40% मत प्राप्त किया, दूसरा दूसरा 36% मत प्राप्त किया। यदि यदि जीतने वाला उम्मीदवार जीतने वाला 500 मत से जीत जाता है तो तीसरा उम्मीदवार तीसरा उम्मीदवार कितना अंक प्राप्त करेगा, कितना वोट, सॉरी कितना मत, वही मोट मत वट बोर्ड जो, कितना मत प्राप्त किया होगा, या मतलब उसने कितना मत प्राप्त किया होगा, ये बताना है आपको इस प्रश्न में। तीसरे की बात करें, देखिए टॉपिक पहला दूसरा का दिया हुआ है और प्रश्न तीसरे पर हम लेकर चले गए। ये एक शानदार प्रश्न है और ये मैंने अपने मन से यहां से अपने आप बनते गया बनते गया लिखते गए और एक एक क्वेश्चन हमने तैयार कर दिया, ठीक है। देखिए बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है और बहुत ही बेसिक तरीके से हम सॉल्व करेंगे। मैंने पहले ही बोला चाहे तीन उम्मीदवार एग्जाम चुनाव में भाग ले या दस उम्मीदवार हो जाए, कुल कुल सॉरी।
कुल डाले गए मत, कुल डाले गए मत सौ प्रतिशत, चाहे वो तीन उम्मीदवार हो या दस उम्मीदवार हो, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब ए बी सी की बात करें, ए बी और सी, देखिए सबका क्लियर दिया हुआ है कौन कितना लाया होगा। तीनों मिलाकर कितना लाएगा, एकदम फिक्स है, तीनों मिलाकर सौ ही प्रतिशत वोट पड़ सकता है, उससे ज्यादा कभी पॉसिबल ही नहीं है। पहला उम्मीदवार चालीस प्रतिशत, ध्यान से देखिएगा, दूसरे ने छत्तीस प्रतिशत मत प्राप्त किया। अब देखिए, अब सवाल है कि सर तीसरा कितना किया होगा, तो मैंने पहले बोला कि कुल मत सौ, पहला चालीस, सॉरी छियालीस नहीं होना चाहिए, पहले ने चालीस लाया जी हाँ, पहला चालीस, दूसरा छत्तीस। अब बताइए आप कि कुल सौ प्रतिशत वोट पड़ा, जिसमें ये चालीस छत्तीस, चालीस तीस सत्तर छः, छिहत्तर परसेंट तो दो ही आदमी में पड़ गया, चालीस और छत्तीस छिहत्तर, और वोट है सौ, तो सौ में छिहत्तर घटाइए सर जी, तीसरा लाया होगा चौबीस प्रतिशत। से यस या नो, हाँ या ना, हाँ या ना, से यस या नो, बिल्कुल सही। पहले उम्मीदवार ने चालीस प्रतिशत, दूसरे उम्मीदवार ने, हाँ जी अनूप सिंह गुड इवनिंग, तो पहले उम्मीदवार ने चालीस प्रतिशत, दूसरे उम्मीदवार ने छत्तीस प्रतिशत और तीसरा चौबीस, चौबीस इसलिए क्योंकि सर जी टोटल डाले गए मत सौ प्रतिशत हो, सौ में ये चालीस और छत्तीस हो जाता है जुटकर छिहत्तर, बाकी जो बच गए कितने, छिहत्तर को सौ तक जाना है, कहाँ चौबीस आएगा, यानी तीसरे ने प्राप्त किया चौबीस। अच्छा मैंने अभी अभी बोला जीता कौन, भाई ये जीत गया। अब सवाल है सर हारा कौन, ये नहीं हारा, ये रनर रहा, क्योंकि ये सेकंड आया ना, सेकंड रनर होता है, क्योंकि हार का मलाल इसको ज्यादा होगा क्योंकि वो सिर्फ चार प्रतिशत से हार गया। तो हारा कौन, जीता ये, हारा ये, ये तो प्रतियोगिता से बाहर, ये कोई काम का नहीं रहा, फिर भी इसने चौबीस प्रतिशत मत प्राप्त किए हैं, हम इस चीज को कभी इनकार नहीं कर सकते हैं। और आइए चलिए, अच्छा आपको हमारा तरीका समझ में आता है बिल्कुल, जो मैं कॉन्सेप्ट प्रोवाइड करता हूँ। अग्निपथ बैच पर ध्यान दीजिएगा, एक उम्मीद है आप लोगों से, क्योंकि आप लोगों से ही हमें बहुत कुछ मोटिवेशन मिलता है। जब आप लोग एक्टिव लाइव रहते हो, रेगुलर क्लास करते हो, जब भी मैं आता हूँ लाइव, आप लोग फटाक से बार हमारे लिए लाइव आ, जा, आ जाते हो, तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। इसलिए मैं एक बार बार मैं एक ही शायरी बार बार बोलता हूँ, ताकि मुझे लगता है कि मैं उस चीज़ से सीख रहा हूँ कुछ। वही हरिवंश राय बच्चन जी का कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो अभी जो है कि कुल डाले गए मत सौ थे, जिसमें से ए ने चालीस, बी ने छत्तीस और सी ने चौबीस। ए जीत गया, बी हार गया, ठीक है। अब कह रहा है कि जीतने वाला पाँच सौ मतों से जीत गया। अब बताइए हारा, जो हारा वो लाया छत्तीस और जो जीता वो लाया चालीस, बताइए कितना परसेंट से ये जीता होगा जी? कहेंगे सर जी ये तो चालीस छत्तीस, चार प्रतिशत से जीता होगा, क्योंकि बी ने छत्तीस लाया, ए ने चालीस लाया, चार प्रतिशत का ही अंतर है ना। और जीतने वाला कितने वोट से जीत रहा है? पाँच सौ वोटों से, यानी जीत का अंतर, जीत और हार में वोटों में कितने का अंतर? पाँच सौ, क्योंकि पाँच सौ वोट से जीत रहा है तो अंतर पाँच सौ का ना। जीत और हार के बीच पाँच सौ का अंतर और यहाँ जीत और हार के बीच चार प्रतिशत का अंतर, तो पाँच सौ का अंतर है जीत और हार के बीच, और जीत और हार के बीच प्रतिशत में चार प्रतिशत। कह रहा है कि तीसरा उम्मीदवार कितना मत प्राप्त करता है, तो हमें जो दिया था उसका तुलना उसी के साथ, और हमें तीसरा उम्मीदवार चाहिए, तो तीसरा उम्मीदवार कौन है? तीसरा उम्मीदवार सी है, जिसने चौबीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया। जो दिया था उसका तुलना उसी से, जिसके बारे में पूछे उससे गुना, प्रतिशत से प्रतिशत कैंसिल, छह चक चौबीस, पांच छक तीन हजार मत से। यस या नो, समझ में आ रहा है कॉन्सेप्ट? जो मैं कॉन्सेप्ट आपको प्रोवाइड कर रहा हूं वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आ रहा है, हाँ या ना? से यस या नो। एक नई ऊर्जा का संचार हम आपके अंदर कर पा रहे हैं आज, हाँ या ना बोलिएगा जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में। हाँ जी, टोटल वोट तो पूछ रहा है अभिषेक, एक बार फिर से देखिए, आप ध्यान से सुनिए, ऐसा नहीं है कि मैं जब बता रहा हूं तो समझ में नहीं आएगा। कुल मत है ए चालीस लाया, बी छत्तीस, चालीस छत्तीस छिहत्तर, बाकी जो बची है सी लाया, क्योंकि तीन ही उम्मीदवार है ना चुनाव में। सौ में छिहत्तर घटाया, हमने चौबीस प्राप्त किया। करे जीतने वाला उम्मीदवार पाँच सौ वोट से जीत जाता है, तो आप बताइए जीतने वाला चालीस लाया, हारने वाला कौन? ये नहीं हारा, हारा ये जो दो नंबर पे होता है वो हारता है। तो जीतने वाला और हारने वाले के बीच कितना का अंतर? चार प्रतिशत, क्योंकि हारने वाला चालीस छत्तीस और जीतने वाला चालीस, चार प्रतिशत। और यहाँ कितने का अंतर? पाँच सौ। तो अंतर का तुलना अंतर से, जिसके बारे में पूछे, टोटल नहीं पूछ रहा है, ये नहीं बोल रहा है कि कुल उम्मीदवार कुल मत कितना, कह रहा है तीसरा उम्मीदवार, तो जो दिया था उसका तुलना उसके साथ जिसके बारे में पूछे, तीसरे के बारे में पूछ रहा है। सौ चौबीस से गुना कर दीजिए छह बार में, छह पच्चीस तीन हजार मत। टोटल पूछता तो फिर सौ से गुना करते हैं, फिर वो बात की बात थी। चलो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर मैं रखना चाहता हूँ, जैसे कुछ इस तरह से मैंने अभी बताया भी था आप सभी को, ठीक है, कि मैं पीडीएफ भी रखने वाला हूँ, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, ठीक है। चलिए, कह रहा है प्रश्न, ये बहुत ही शानदार प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर कह रहा है कि एक चुनाव में एक उम्मीदवार जिसे चौरासी प्रतिशत मत। अच्छा, चुनाव के लिए कम से कम कितना, अगर प्रश्न नहीं भी दिया रहे कि कितने उम्मीदवार है तो दो तो कम से कम समझिएगा, कम से कम दो, मैक्सिमम जितना भी हो जाए। तो मान लीजिए कि पहला उम्मीदवार पहला रेशियो दूसरा। पहला कितना ला रहा है कि एक चुनाव में एक उम्मीदवार जिसे चौरासी प्रतिशत वोट मिला, तो सिंपल सी बात है कि पहला को चौरासी तो दूसरा को सोलह, हाँ या ना? क्योंकि जुटकर कुल कितना आना चाहिए, कुल आना चाहिए कितने वोट, सौ प्रतिशत। तो पहला को मिला चौरासी, दूसरा को मिला अपने आप सोलह हो गया। कह रहा है कि चौरासी प्रतिशत मत प्राप्त हुआ तथा वह चार सौ छिहत्तर मतों से बहुमत से निर्वाचित हो गया। निर्वाचित होना का मतलब जीत गया। अब आप बताइए कि आप लाए चौरासी प्रतिशत, आपका बगल वाला लाया सोलह प्रतिशत, तो आप इसी से जीतिएगा ना, तो इससे आप कितने प्रतिशत वोटों से जीत गए हैं? जरा कॉमन सेंस लगाइएगा थोड़ा। आप लाए चौरासी और बगल वाला ले आया सोलह, तो आप जो है वो बगल वाले से कितने पर जीत जीते? चौरासी में सोलह घटाइए, मेरे हिसाब से हो जाएगा अठहत्तर प्रतिशत, हाँ या ना? अठहत्तर ना, चौरासी में सोलह गया, पहले चौदह घटाइए सत्तर चौदह। हाँ, आप बगल वाले से कितने प्रतिशत से जीते? अठहत्तर प्रतिशत से जीते। और अंक में कितना मत से जीते? छियालीस प्रति चार सौ छिहत्तर। तो कहेंगे सर जी वोट हम चार सौ छिहत्तर वोट से जीते और प्रतिशत में अठहत्तर से जीते क्योंकि हम लाए, नहीं नहीं सॉरी सॉरी अठहत्तर नहीं अड़सठ, माफी चाहेंगे, अठहत्तर नहीं अड़सठ, ठीक है, अड़सठ, चौरासी में सोलह जाएगा तो अड़सठ होगा ना, माफी चाहेंगे हम, इतना छोटा सा मिस्टेक हो गया। तो कितने प्रतिशत से आप जीते? कहेंगे सर वोट तो हम, क्या हो रहा है, रुकिए गए, हम्म ठीक है, हाँ चलिए, तो हम कहेंगे सर जी कि वोट तो हम जीत गए चार सौ अठहत्तर वोट से, लेकिन प्रतिशत में उनसे बगल वाले से हमने जीत हासिल की अड़सठ प्रतिशत। जैसे मान लीजिए आप लाए सत्तर प्रतिशत या आप लाए साठ प्रतिशत, बगल वाले लाए चालीस प्रतिशत, तो बीस परसेंट से आप जीते ना। वही सेम रूल है कि आप लाए चौरासी, बगल वाला लाए सोलह, तो चौरासी में सोलह घटाएंगे तो अड़सठ अठहत्तर नहीं अड़सठ सॉरी अड़सठ छः चौहत्तर दस चौरासी, हाँ तो कह रहे हैं कि आप चार सौ छियासी वोट से जीते और प्रतिशत में कितना, अड़सठ प्रतिशत। तो जीत का तुलना जीत से, भले वो अंक है, आई मीन वो वोट है और ये प्रतिशत है। कह रहा है डाले गए कुल मत, आपसे पूछा गया डाले गए कुल मत, मैंने अभी अभी बोला कि कोई भी चुनाव हो कुल मत कितने होंगे, सौ प्रतिशत, क्योंकि अभी वैध और अवैध का चर्चा चलानी है। प्रतिशत से प्रतिशत कैंसिल, छः अठी कितने बार में, सात सत्ते उनचास, हाँ मेरे मेरे हिसाब से सात बार में, सत्ती अठी छप्पन, ये छः हाथ में रहा पाँच, बयालीस पाँच सैंतालीस, हाँ ये कितने बार में कट जाएगा, ये पूरा सात बार में कटेगा, सात गुने सौ, सात सौ वोट आज पड़ा है जी चुनाव में, है ऑप्शन में, ये लीजिए एक बार बताइए समझ में आ रहा है, हाँ या ना?
हाँ या ना, से यस या नो। अग्निपथ बैच पे ध्यान दीजिएगा, आप लोगों से बहुत सारी उम्मीदें हैं उस बैच को लेकर कि आप लोग उस बैच में बहुत सारे स्टूडेंट्स को रिकमेंड करेंगे कि जाओ भाई हम नहीं पढ़ सकते हैं, हमारी एज ज़्यादा हो गई है, हमारी हाइट कम है, तो जाओ तुम RAHUL SIR से अग्निपथ, अग्निपथ बैच ले लो, क्योंकि उसमें मैं लगभग छः सात महीना तो आराम से पढ़ाऊंगा, क्योंकि इतनी जल्दी एग्जाम, इतना जल्दी एग्जाम होने वाला है नहीं, तो उस बैच में मैं बहुत लंबा क्लास करवाने वाला हूँ आप लोगों का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करे एक चुनाव में दो उम्मीदवार, दस प्रतिशत लोग ने अपने मताधिकार का प्रयोग नहीं किया। देखिए कुल मत कितना होना चाहिए, कुल होता है सौ प्रतिशत, लेकिन प्रयोग कितना हुआ? करे सर जी दस प्रतिशत ने वोट ही नहीं दिया, मान लीजिए दस प्रतिशत घर पे बैठे रह गए। एक चुनाव में दो उम्मीदवार ने भाग लिया, दस प्रतिशत लोगों ने अपने मताधिकार का प्रयोग नहीं किया, मतलब वो घर से गए नहीं वोट डालने, तो प्रयोग कितना हुआ? मतलब अब लड़ाई सौ पर नहीं, अब लड़ाई नब्बे पर है। क्यों? क्योंकि दस प्रतिशत तो लोग गए नहीं चुनाव में भाग, मतलब वोट देने के लिए, तो वही नब्बे प्रतिशत लोग ही डिसाइड करेगा ना कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। यहां तक क्लियर है? करे शेष मतों का बीस प्रतिशत मत अवैध हो गए। अब शेष कितना प्रयोग में है? शेष नब्बे बचा, शेष बच गया नब्बे प्रतिशत मत। अब इसमें कह रहा है कि शेष मतों का बीस प्रतिशत मत अवैध। अवैध का मतलब हो गया कि देखते हैं बूढ़ा बुजुर्ग जब वोट चुनाव में वोट डालने जाता है तो डालने का टिपने का ए तो टिप दिया बी, मतलब इधर उधर कर देता है। जो अशिक्षित लोग होते हैं वो करते हैं ना चुनाव में गलतियां, तो करना चाहिए कुछ कर दिया कुछ, टिपना चाहिए कुछ, कुछ टिपा गया कुछ। वैसे वोटों को अवैध कहते हैं जिसकी कोई वैल्यू नहीं, लेकिन वो पड़ा, काउंट हुआ, लेकिन उसकी वैल्यू नहीं हो पाई, उसको बोलते हैं अवैध। जो नहीं गए वो तो गए नहीं, वो तो नहीं डाले गए मत हो गए, नहीं डाले गए मत और अवैध में अंतर। जो लोग व्यक्ति चुनाव में भाग लेने नहीं गए वो नहीं डाले गए मतों की श्रेणी में आएंगे, लेकिन जो गया चुनाव में वोट भी दिया लेकिन सही ढंग से उसका वोट पड़ नहीं पाया उम्मीदवार को, उसको बोलते हैं अवैध, अवैध मत। तो कह रहा है कि शेष मतों का बीस प्रतिशत, ठीक है, शेष मत कितना है? नब्बे प्रतिशत। अब देखिए इसमें से शेष का बीस प्रतिशत जो है अवैध, तो पहले अवैध की बात करते हैं भाई, अवैध कितना, शेष कितना है? नब्बे है ना, करे नब, शेष का बीस प्रतिशत यानी नब्बे का बीस प्रतिशत यानी नब्बे गुने बीस बटे सौ, डबल जीरो से डबल जीरो, यानी अठारह प्रतिशत जो है वो बात मत क्या है? अवैध है। तो आप ही बताइए कि वैध कितना होगा जी? कहेंगे सर वैध टोटल मत नब्बे प्रतिशत था और नब्बे में आप अठारह कह रहे अवैध होगा, यानी बहत्तर प्रतिशत क्या होगा? वैध होगा। कह रहा है कि जीतने वाला उम्मीदवार कुल वैध मतों का पचहत्तर प्रतिशत मत प्राप्त करता है और नौ सौ मतों से विजयी रहता है। देखिए अब जीत, अब यही वैध मत है ना, वैध मतों का पचहत्तर प्रतिशत, वैध मत है कितना? बहत्तर, और बहत्तर का पचहत्तर प्रतिशत, यानी बहत्तर गुने पचहत्तर बटे सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चक सौ, अट्ठारह चक बहत्तर, यानी चौवन प्रतिशत जीतने वाला कितने में चौवन प्रतिशत? बहत्तर में। तो हारने वाला हारने वाला उम्मीदवार कितना लाया होगा जी? बहत्तर में चौवन घटा दीजिए, चौवन बीस चौहत्तर, बहत्तर बे चौवन घटा देंगे अठारह प्रतिशत। से यस नो, हाँ या ना? अब कह रहा है कि मत प्राप्त हुआ और 900 प्रतिशत, नौ सौ मतों से विजयी हो गया। अब देखिए ये लाया जीतने वाला चौवन प्रतिशत, हारने वाला लाया अठारह अठारह प्रतिशत। तो अब कितने मतों से जीत गया? 900 मतों से। और 900 मत यानी इन दोनों के बीच का अंतर 900 मत होगा, चौवन माइनस अठारह, हाँ या ना? तो छत्तीस हो जाएगा, चौवन में छत्तीस। जैसे देखिए आप लाए 900 वोट से आप जीत गए, ठीक है, सिंपल समझिएगा, आप 900 वोट से जीत गए और आप लाए चौवन प्रतिशत, आप लाए चौवन प्रतिशत, बगल वाला अठारह प्रतिशत, तो प्रतिशत में कितना से जीते? चौवन में से अठारह, छत्तीस प्रतिशत से जीते ना जी। तो इस 900 की वैल्यू, क्योंकि आप 900 मत से जीत रहे हैं और प्रतिशत में छत्तीस प्रतिशत से, तो करे कुल मतों की संख्या, यानी आपको टोटल चाहिए, टोटल कितना प्रतिशत? सौ प्रतिशत। प्रतिशत से प्रतिशत कैंसिल, नौ चक छत्तीस, नौ सौ बार में, पच्चीस बार में, पच्चीस गुने सौ, पच्चीस सौ वोट। समझ में आया कि एक बार और फिर से एक बार बता दीजिएगा, रिकमेंड कर दीजिएगा सभी लोग। हाँ, ये हमारा खुद का नोटबुक है, किसी बुक की ज़रूरत नहीं है अभी फिलहाल। पहले हम अपना बेहतरीन ढंग से समझा देते हैं, फिर जिस बुक से आप चाहें मैं आप उस बुक से आपको सॉल्यूशन करवा दूंगा। एक बार बताइए, समझें या एक बार फिर से, हाँ या ना? हाँ या ना? देखिए दो उम्मीदवार ने भाग लिया, दस प्रतिशत लोग मताधिकार देने नहीं गए, कुल मताधिकार कोई भी वोट हो सौ प्रतिशत, दस प्रतिशत गया ही नहीं, तो प्रयोग में कितना आया? नब्बे। अब कह रहा है कि शेष का, शेष कितना बचा प्रयोग में? नब्बे ही बचा ना, शेष का बीस प्रतिशत मत अवैध घोषित हो गया, तो शेष कितना? नब्बे प्रतिशत, नब्बे का बीस प्रतिशत, नब्बे का बीस प्रतिशत कैलकुलेट करिए, अठारह प्रतिशत अवैध। प्रयोग कितना हुआ? नब्बे, और नब्बे में अठारह प्रतिशत, क्योंकि कह रहा है ये डायरेक्ट नहीं बोल रहा है कि बीस प्रतिशत अवैध, कह रहा है शेष का बीस प्रतिशत, तो शेष नब्बे ही बचा ना, तो नब्बे का बीस प्रतिशत हम निकाले तो अठारह प्रतिशत अवैध, तो नब्बे में अठारह अवैध तो बहत्तर वैध। अब कह रहा है कि जीतने वाला उम्मीदवार जो है वो कुल वैध मतों का चौवन प्रतिशत, जीतने वाला, एक सेकंड, हाँ, जीतने वाला उम्मीदवार जो है कुल वैध मतों का चौवन, देखिए वैध मतों का चौवन, तो वैध है कितना जी? वैध बहत्तर ही है ना, बहत्तर का हम चौवन नहीं सॉरी बहत्तर, वैध मतों का पचहत्तर प्रतिशत, तो बहत्तर वैध है, बहत्तर का पचहत्तर प्रतिशत, बहत्तर गुने पचहत्तर प्रतिशत अठारह सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चक सौ, अठारह चक बहत्तर, अठारह तिया चौवन प्रतिशत जीतने वाला। तो सिंपल सी बात है, बहत्तर में चौवन घटा दीजिए, आ जाएगा अठारह प्रतिशत कौन?
हारने वाला। अब कह रहा है कि जीतने वाला उम्मीदवार 900 मतों से जीत जाता है, तो जीतने वाला लाया चौवन और हारने वाला लाया अठारह, तो चौवन में अठारह घटा दिए, यानी भाई वो छत्तीस परसेंट से जीत रहा है, और प्रतिशत में छत्तीस परसेंट और संख्या में नौ सौ का प्रतिशत, नौ सौ लाया और प्रतिशत में छत्तीस प्रतिशत और कुल सौ प्रतिशत, ठीक है। अच्छा एक बार और, नहीं अब समझ में आ जाएगा कि अब देखिए जीतने वाला लाया चौवन, हारने वाला लाया अठारह, तो चौवन में अठारह घटा दिए, छत्तीस प्रतिशत इन दोनों के बीच का अंतर है। और ये जो नौ सौ मत है ये भी अंतर ही हुआ ना, यानी वोट में नौ सौ वोट से जीत गया और प्रतिशत में छत्तीस प्रतिशत, तो जो दिया था उसका तुलना उसी के साथ जिसके बारे में पूछा, करेक्ट कुल मतों की संख्या, कोई भी मत कितना होता है सौ प्रतिशत होता है, सौ से गुना कर दिए, प्रतिशत से प्रतिशत काट दिए, बस काट छाट करना है, पच्चीस सौ आंसर आ जाएगा। क्लियर है? देखिए इससे शॉर्ट नहीं होगा, ये बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट मैं आपको दे रहा हूँ, इससे शॉर्ट नहीं होगा, ठीक है, कोई दिक्कत? बिल्कुल। और एक क्लास और करवाया जाएगा जो इससे भी खतरनाक होगा, अगले क्लास का वेट करिए, बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। फिलहाल इस क्लास को यहीं पे रहने देते हैं, काफ़ी बेहतर था ये क्लास। ओके, अगर कोई दिक्कत है तो आप बताइए। चलिए अगले क्लास में देखते हैं। ओके।